Welcome है आप सभी का। आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कुछ ज़रूरी और कुछ लेटेस्ट cryptocurrency news की। लेकिन सबसे पहली जो अपडेट की बात करें तो वो है dogecoin को लेके, और dogecoin यहाँ पे एकदम से ग्रीन के अंदर आया है। अगर आप देखेंगे एकदम से एक बड़ी ग्रीन कैंडल dogecoin के प्राइस में देखने को मिली है, और इसके पीछे क्या रीज़न है वो भी बात करेंगे, और यहाँ से क्यों dogecoin के जो प्राइस है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज हो सकते हैं, क्योंकि फाइनली जो Elon Musk Support करते रहते हैं dogecoin को लेके। अगर आप देखेंगे dogecoin का जो प्राइस है 6.43 पे आ चुका है, सिक्स रुपीज़ पे dogecoin पहुंच गया और सिक्स रुपीज़ फोर्टी थ्री पे आ चुका है और फोर परसेंट अभी ग्रीन में चल रहा है। ठीक है, ये एक ग्रीन कैंडल बनी है, सीधी एक ग्रीन बड़ी कैंडल, और इसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे लगातार वॉल्यूम भी इंक्रीज हो रहा है, ये फ्लक्चुएशंस हो रहे हैं, और यहाँ पे एक तरफ मार्केट रेड के अंदर है और dogecoin के प्राइस इंक्रीज हो रहे हैं, तो इसके पीछे क्या रीज़न है ये भी जान लेते। तो हम आ गए हैं Elon Musk के ऑफिशियल Twitter पेज पे, और अगर आप यहाँ पे देखेंगे अभी 31 मिनट्स पहले एक ट्वीट किया है, और यही ट्वीट सेम ट्वीट किया था दिसंबर के अंदर कि dogecoin की जो dogecoin पेमेंट एक्सेप्ट होगी टेस्ला मर्च के लिए। पहले दिसंबर में ये अपडेट आया और जनवरी से एक्सेप्ट होना स्टार्ट भी हो गया, और जनवरी में वो अपडेट आया। दोनों अपडेट के बाद dogecoin के प्राइस में 15-20% के इंक्रीज भी देखे गए। लेकिन इस ट्वीट के बाद अगर आप देखेंगे Tesla merch can be bought with Doge, तो टेस्ला मर्च के लिए तो dogecoin आप खरीद, dogecoin से आप खरीद सकते हैं टेस्ला मर्च, लेकिन सून स्पेसएक्स मर्च टू, मतलब स्पेसएक्स मर्च के लिए भी अब यहाँ पे dogecoin की पेमेंट एक्सेप्ट होंगी, और ये भी एक बहुत बड़ी अपडेट है। टेस्ला मर्च के लिए पहले एक्सेप्टेंस किया, और जिस तरह से टेस्ला का ट्वीट आया था दिसंबर के अंदर, और दिसंबर के बाद जनवरी में एक्सेप्ट करना टेस्ला ने स्टार्ट भी कर दिया, सिर्फ एक महीने के अंदर ये सब चीज़ें हो गई थी। वैसे ही अब यहाँ पे 15-20 दिन के अंदर आपको ये चीज़ भी देखने को मिल सकती है। और स्पेसएक्स के लिए सून, तो यहाँ पे जल्दी स्पेसएक्स का भी एक नया ट्वीट आएगा जब एक्सेप्ट करना स्टार्ट कर दिया जाएगा। तो फाइनली dogecoin को लेकर एक अपडेट आया Elon Musk की तरफ से, Elon Musk की ट्वीट आया है। जब Elon Musk का ट्वीट आता है डॉज को लेके तो यही हाल होता है dogecoin का, और आप देख रहे हो dogecoin इस टाइम पे ग्रीन में दिख रहा है। ठीक है, तो देखते हैं इस बार dogecoin कितने रैली दिखाता है, क्योंकि एक बड़ी रैली यहाँ पे एक्सपेक्टेड नहीं है, मार्केट की कंडीशन भी अच्छी नहीं है, तो एक बड़ी रैली तो dogecoin में शायद आपको नहीं देखने को मिलेगी। हाँ, लेकिन एक थोड़ा बहुत जो है यहाँ पे इंक्रीज इस ट्वीट का जो इम्पैक्ट है वो देखने को ज़रूर मिलेगा dogecoin के ऊपर। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो बहुत ही ज़रूरी अपडेट है इथीरियम को लेकर, क्योंकि अगर आप देखेंगे इथीरियम के प्राइस काफ़ी नीचे गिरे हैं। कल से ही 1700 के डॉलर पे इथीरियम दो बार आ चुका, और यहाँ पे जो इकोनॉमिक स्किफ हैं, जो पीटर स्किफ हैं, उन्होंने यहाँ पे प्रेडिक्ट किया है Ethereum will जो वन थाउजेंड डॉलर का प्राइस है उस पर भी जा सकता है। और ये चीज़ हमने कल भी डिस्कस की थी। तो इथीरियम जिस तरह से नीचे गिरा है तो डेफिनेटली इथीरियम के लेवल आपको पंद्रह सौ डॉलर और जल्दी उससे नीचे के भी लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है 1.3 बिलियन यूएसटी बर्निंग को लेकर कि यहाँ पे कुछ वोटिंग हुई है यूएसटी की बर्निंग को लेकर। पहले भी हमने आपको अपडेट किया था 1.3 UST tokens to be burned proposal receive 99% जो वोट्स हैं इन फेवर। तो जिसको 99% वोट मिले और यहाँ पे 1 बिलियन 1.3 बिलियन यूएसटी टोकन बर्न जो है यहाँ पे उसको उस प्रपोजल को यहाँ पे पास कर लिया गया है, ठीक है। और Elon Musk का एक नया एक और ट्वीट आया था कल dogecoin को लेके, जिसका अपडेट हमने अपने आपको मॉर्निंग में दिया था। और dogecoin का एक रिप्लाई आया था Elon Musk का, और जिसमें Elon Musk ने कहा था डॉज ट्रिलियनियर, dogecoin को ट्रिलियनियर यहाँ पे कहा था, और dogecoin trillionaire the movie इस तरह का ट्वीट था। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये ट्वीट था। और आज एक और नया ट्वीट आता हुआ dogecoin को लेके, और इस टाइम पे dogecoin के प्राइस जो है वो सर्ज भी हो रहे हैं। और luna 2.0 को लेके आपको अपडेट मिल ही चुका होगा कि आज luna नहीं आई है मार्केट के अंदर, यहाँ पे डिले किया गया है। और Terra new blockchain Terra 2.0 to launch on Saturday, तो कल सैटरडे को यहाँ पे 28 मई को जो है terra 2.0 आएगी। और Terra will launch a new blockchain called Terra 2.0 और the team behind the project revealed on Twitter. The airdrop of new Luna tokens is also expected to happen around the same time. तो ये सब चीज़ें हैं। और the Terra community had voted in favour for creating new chain after the original one with stable coin UST collapsed. तो अगर आप देखेंगे मैनी क्रिप्टो एक्सचेंजेस भी यहाँ पे बहुत सारी एक्सचेंजेस भी Support कर रही हैं। और कल फाइनली मार्केट में जो luna 2.0 है उसके दर्शन यहाँ पे सभी को हो जाएंगे। और नेक्स्ट अपडेट है स्टेपन को लेके, जीएमटी को लेके। और जीएमटी के प्राइस आज मॉर्निंग में हमने आपको अपडेट किया था टेलीग्राम पे, तो मॉर्निंग में ही प्राइस गिर गए थे, काफ़ी ज़्यादा प्राइस गिरे हैं जीएमटी के। 77 पे अभी ट्रेड कर रहा है, 65 उससे भी नीचे प्राइस चले गए थे। और क्यों गए ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप देखेंगे STEPN GMT token drop 20% over game plan to ban Chinese users. यहाँ पे जीएसटी के प्राइस भी ड्रॉप हुए हैं, जो दूसरा टोकन है इनका आ, ग्रीन, आ, अगर आप देखेंगे सतोशी टोकन, तो दोनों के अंदर यहाँ एक डाउनफॉल हमको देखने को मिली। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे game STEPN has announce plan to stop Chinese users, तो जो स्टेपन की गेम है अगर आप देखेंगे वहाँ पे चाइनीज यूजर्स को बैन करने की बात हुई है और इसी का इम्पैक्ट पड़ा है यहाँ पे अगर आप देखेंगे। और इसकी वजह से अगर आप देखेंगे और यहाँ पे the platform will track user software and will not provide GPS service to the account based in China. तो ठीक है, तो चाइना के लिए था, चाइना के एक तरह से एक तरह से यूजर्स को बैन किया गया है।
और STEPN token GMT drop more than 20%। तो ये एक सबसे बड़ा रीज़न है स्टेपन के गिरने का, जीएमटी के गिरने का। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है बिटमैक्स की तरफ से। BitMEX spot exchange hit record high daily trade volume of 24 million dollar. तो बिटमैक्स की जो स्पॉट अगर आप देखें बिटमैक्स एक्सचेंज के ऊपर recently saw a record 24 hour trade volume of 24 million dollar. तो यहाँ पर रिकॉर्ड वॉल्यूम अगर आप देखेंगे लास्ट 24 आवर के अंदर बिटमैक्स के ऊपर आया है और ये है 24 मिलियन डॉलर का। और this comes around 10 days after the crypto platform introduce the support spot trading option. और ये जो स्पॉट ट्रेडिंग ऑप्शन है अगर आप देखेंगे the number of first time deposit and daily sign up on BitMEX jumped 5 times since the spot trading option was officially launched on May 17। तो जब से स्पॉट ट्रेडिंग का अगर आप देखेंगे लॉन्च हुआ है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे it currently offers 7 pairs of crypto, bitcoin, Ethereum, Uniswap, ApeCoin. तो यहाँ पे बिटमेक्स के ऊपर जो डेली ट्रेड वॉल्यूम है वो अपने हाई पे चला गया और ये है 24 मिलियन डॉलर का। तो हुआबी ने यहाँ पे बाय कर लिया है एक एक्सचेंज को और जिसका नाम है बिटेक्स। और अगर आप देखेंगे Huobi buys crypto exchange Bittrex to expand Latin American business. तो यहाँ पे एक्वायर कर लिया है, बाय कर लिया है किसको, बिटेक्स को। और हुआबी भी एक बड़ी एक्सचेंज बनती जा रही है, जैसे और भी एक्सचेंजेस छोटी छोटी एक्सचेंजेस को खरीद के खुद में मिला के जो है एक बड़ा रूप ले रही हैं। और हुआबी ने भी यही चीज़ कही है अपना एक्सपेंड करने के लिए। और ये जो एक्सपेंड होगा ये लेटिन अमेरिकन बिजनेस के लिए किया गया है। तो नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है इंडिया की तरफ से। और India leads the globe in the adoption of play to earn gaming. तो यहाँ पे इंडिया लीड करेगा किसको, प्ले टू अर्न गेमिंग को, एडॉप्शन को एडॉप्ट करेगा प्ले टू अर्न गेमिंग को। और ये क्यों होगा, ऐसा क्यों हो रहा है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे द प्ले टू अर्न जो यहाँ पे एक ये भी एक ट्रेंड है crypto Market के अंदर, बहुत सारे कॉइन्स हैं प्ले टू अर्न से जुड़े हुए। और concept of blockchain has exploded in the recent times, ठीक है, among the many applications of blockchain tech. और अगर आप देखेंगे फाइंडर डॉट कॉम जिसने shiba inu का यहाँ पे प्रेडिक्शन किया था अभी रिसेंटली जो ज़ीरो हो जाएगा 2030 तक, उन्हीं फाइंडर डॉट कॉम ने रिसेंटली सर्वे किया है the players who engage in NFT gaming across the globe. According to the report अगर आप देखेंगे 43,312 person from 26 countries were polled for data related to various, various parameters of NFT gaming. और इसके अंदर अगर आप देखेंगे यहाँ पे India has taken the top spot in the play to earn games. तो यहाँ पे जितने पोल्स हुए, जितना ये पर्सन्स थे, यहाँ पे इस सर्वे के अकॉर्डिंग 34% of Indian respondents Had played a P two E game. तो पी टू ई गेम खेलने वाले पी टू ई गेम को लेके इंडिया सबसे ऊपर है यहाँ पे 34% के साथ। इसके अलावा एन एफ टी गेमिंग की अगर बात करें, is popular in Hong Kong 29% के साथ। इसके अलावा यूनाइटेड अरब एमिरेट यूएई भी यहाँ पे 27% के साथ है। इसके अलावा Sweden is at the bottom with the 4%, Sweden के 4% है, फ्रांस के 6% है। तो यहाँ पे प्ले टू अर्न को एडॉप्ट करेगा इंडिया, ये तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। लेकिन इस सर्वे की माने तो यहाँ पे 34% ऑफ इंडियंस जो है यहाँ पे एक बड़ा नंबर होता है अगर आप देखेंगे इस सर्वे में, और इंडिया टॉप पे है। तो कहीं ना कहीं फ्यूचर में प्ले टू अर्न का जो फ्यूचर है इंडिया के अंदर एडॉप्शन जो है प्ले टू अर्न गेमिंग का, वो भी हमको जो है देखने को मिल सकता है और भी ज़्यादा। तो यहाँ पे जो terra है, luna है, तो luna के लिए और बैड न्यूज़ यहाँ पे आ रही है। अगर आप देखेंगे more bad news for Terra as fresh allegations emerge about Mirror protocol. Mirror protocol जिसको आप मीर भी बोल सकते हो, उसको लेके यहाँ पे मिरर प्रोटोकॉल डेवलपर्स अगर आप देखेंगे covered up a major exploit that led to, अगर आप देखेंगे tens of millions of dollar. अगर आप देखेंगे ये जो एक नया एलिगेशन लगता हुआ यहाँ पे मिरर प्रोटोकॉल को लेके, तो बिल्कुल मिरर प्रोटोकॉल को लेके और यहाँ पे एलिगेशंस लग रहे हैं, ये लग रहे हैं डू कॉन के ऊपर जो टेराफॉर्म लैब्स के सीईओ हैं, और इसके ऊपर अब क्या जवाब रहता है, क्या रिएक्शन रहता है डू कॉन का। और यहाँ पे बैड न्यूज़ अभी आना कम नहीं हुई है, बंद नहीं हुई है, जब तक यहाँ पे सारी चीज़ें पहले जैसी नहीं होती, और पहले जैसी होंगी या नहीं होंगी ये टाइम बताएगा। लेकिन मिरर प्रोटोकॉल जो एक कॉइन है, अगर आप देखेंगे मीर जिसको आप बोल सकते हैं, उसको लेके यहाँ पे भी एलिगेशंस लग रहे हैं डू कॉन के ऊपर। तो अभी तक आपने हमको Twitter पे, टेलीग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। Twitter पे इस टाइम पे ट्रेंड हो रहा है लूनेटिक, और यहाँ पे लूनेटिक, जी हाँ, जितने भी luna होल्डर्स हैं, luna जो खरीद रहे हैं, वही आप देखेंगे यहाँ पे उसी को लेके एक ट्रेंड होता हुआ यहाँ पे लूनेटिक। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है dogecoin और shiba inu को लेके। अगर आप देखेंगे यहाँ पे meme tokens are full of surprises, ये अपडेट है बिट ट्रू की तरफ से, बिट ट्रू एक्सचेंज, और try staking them on Bitrue for huge returns. तो स्टेकिंग को लेके अपडेट है dogecoin और shiba inu की। Yield farming pools are arriving on 27 May 7% APY के साथ, और यहाँ पे सारी डिटेल्स हैं, ठीक है, स्टेकिंग को लेके।
और बिट्रू की तरफ से ये अपडेट dogecoin और shiba inu को लेके। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है नाउ पेमेंट्स की तरफ से, वो भी बिटगर्ट को लेके। We have a B rise staking announcement और Bitrise now accept Bitrise and withdraw fiat every time you want. तो मतलब बिट बिट राइज से आप बिट राइज एक्सेप्ट कर सकते हैं, बिट राइज से पे कर सकते हैं और आपको विड्रॉल मिल सकते हैं फिएट के अंदर। ये अपडेट है बिट राइज को लेके। तो ये कुछ अपडेट्स थी, नाउ पेमेंट भी यहाँ पे सपोर्ट करता हुआ बिट राइज को। तो यही कुछ क्रिप्टो अपडेट्स थी। आई होप इस वीडियो में आप सब कुछ समझ गए होंगे। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।